Hello friends, welcome to my channel PCS with Chauhan. Guys, मेरा नाम है Kirat Chauhan. यहाँ हम कर रहे हैं लूसेंट की जो सामान्य ज्ञान की बुक है उसे, जो कि BPSC, UPPSC और भी बहुत सारे PCS जो है, अदर PCS मतलब स्टेट PCS हैं, जिसके प्री के लिए इंपॉर्टेंट है गाइस ये बुक, ठीक है। और आप वनडे एग्जाम दे रहे हैं तो इसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, हम इसमें क्या कर रहे हैं, इतिहास, इतिहास में भी प्राचीन भारत का इतिहास, और उसमें भी हम अब जो करने जाएंगे वो चैप्टर नंबर 21 है आपका, जो कि है गुप्त साम्राज्य। दोस्तों आप चाहें तो मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे अपनी कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम है तो आप बता सकते हैं, ठीक है। विषय सूची से स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो इतिहास हमारा चल रहा है, प्राचीन भारत हमारा चल रहा है, तो इसमें हम करेंगे अब गुप्त साम्राज्य की बात, ठीक है। उसके बाद हम मध्यकालीन भारत देखेंगे, आधुनिक भारत देखेंगे, विश्व इतिहास देखेंगे, भूगोल देखेंगे, जिसमें हम इंडियन हिस्ट्री और sorry Indian geography, world geography की बात करेंगे, भारतीय अर्थव्यवस्था है, भारतीय संविधान है, फिर आपका है फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, विविध है, खेलकूद एंड कंप्यूटर है। चलिए गाइस, अब तो स्टार्ट करते हैं फिर हम लोग जहां हमने छोड़ा, अब नेक्स्ट जो गुप्त साम्राज्य है उससे। तो गाइस जो चैप्टर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िएगा। देखिए यहाँ पे लिखा है गुप्त साम्राज्य का जो उदय है वो तीसरी शताब्दी के अंत में प्रयाग के निकट कौशाम्बी में हुआ है। तीसरी शताब्दी क्या हो गई, 200 से 300 के बीच में जो आती है पूरी तीसरी शताब्दी है, उसके भी अंत में स्टार्ट हो रहा है। तो इससे पहले तो ये चेंज करा जाए थोड़ा सा कलर, हाँ ये अच्छा है। तो अच्छा, कहाँ पे हो रहा है, कौशाम्बी। कहाँ पे है, प्रयाग, प्रयाग ये इलाहाबाद के निकट, ठीक है। तो जो है इसका संस्थापक कौन है, श्रीगुप्त। टाइम पीरियड दिखा है 240 280 का टाइम है। देखिए हमने कहा था 200 से 300 के बीच का टाइम है और एंड का टाइम है, तो ये एंड का ऑलमोस्ट कह सकते हैं 20 से एंड, एंड का 280 की। अच्छा, श्रीगुप्त जो ये बंदा है ना, श्रीगुप्त का उत्तर उत्तराधिकारी कौन बनाएगा, इस यहाँ पे लिखा है घटोत्कच, इसका भी टाइम लिखा है 280 से 320 में पहुँच गया हम। अच्छा ईस्वी, ठीक है, ओके। अच्छा, इसका जो प्रथम महान सम्राट है जिसको आप लोग जानते होंगे चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। अब जो ये जो है आपका 320 में गद्दी पे बैठता है। अच्छा, इसने क्या करा, शादी करी, किससे, लिच्छवी राजकुमारी है कुमार देवी, इससे शादी कर ली। अच्छा, इसने उपाधि धारण करी जो कि है आपका महाराजाधिराज। हम किसकी बात करें, चंद्रगुप्त प्रथम की बात करें, चंद्रगुप्त फर्स्ट की बात कर रहे हैं। वाइफ भी हमने देख ली कुमार देवी, लिच्छवी राजकुमारी थी और इनकी उपाधि चंद्रगुप्त सॉरी महाराजाधिराज। अच्छा, गुप्त संवत की बात करें, इंपॉर्टेंट बात हो गई। गुप्त संवत 319 320 की बात हो रही है। देखिए 319 20 की बात क्यों कर रहे हैं हम, ये चंद्रगुप्त प्रथम का टाइम पीरियड है राजगद्दी पर बैठेगा 320, तो ये उसी के आसपास की बात हो गई। ये गुप्त संवत है, शुरुआत किसने करी, इसी बंदे ने करी, यानी कि चंद्रगुप्त प्रथम ने करी है। अच्छा, आगे बढ़ जाते हैं। तो चंद्रगुप्त प्रथम का जो उत्तराधिकारी है समुद्रगुप्त हो गया, इंपॉर्टेंट नाम चंद्रगुप्त प्रथम। हमने कितने नाम पढ़ लिया इस, तो हमने एक नाम पढ़ा श्रीगुप्त, कहाँ गया ये रहा। उसके बाद हमने जो नाम पढ़ा है वो है घटोत्कच। तीसरा नाम हमने पढ़ा चंद्रगुप्त प्रथम, और इसके बाद अब हम पढ़ रहे हैं गाइस नेक्स्ट नाम जो है आपका कहाँ गया, समुद्रगुप्त, ठीक है। इसका टाइम पीरियड देख लीजिए, मतलब राजगद्दी पे कब बैठता है, चंद्र चंद्रगुप्त प्रथम का हमने कब देखा था? 320 वाला देखा था, ये वाला, ठीक है। तो ये 35 में ये बैठ रहे हैं, कौन? समुद्रगुप्त, 35 में, 335, ठीक है। इसने क्या किया? <clears throat> आर्यव्रत के 9 शासकों और दक्षिणावर्त के 12 शासकों को पराजित किया, मतलब भैया बहुत शक्तिशाली होगा। तो इन्हीं विजयों के कारण इसे जो भारत का क्या बोला गया? नेपोलियन बोला गया, मतलब ऑलमोस्ट बहुत सारे 9 और 12 गाइस ऐसे आप लिए 21 हो गए। अच्छा, तो इन्हीं विजयों की वजह से इन्हें इसे कहा गया भारत का नेपोलियन। किसको? ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम हो गया समुद्रगुप्त, राइट। अच्छा, इसने जो है अश्वमेधकर्ता, विक्र विक्रमंक और परम भागवत, ये उपाधि है इसकी, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। अच्छा, इसे जो है कविराज भी कहा जाता है, ठीक है, ये भी अच्छी बात है, मतलब इंपॉर्टेंट बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें लिखा है समुद्रगुप्त जो है विष्णु का उपासक था, विष्णु, भगवान विष्णु, राइट। अच्छा, समुद्रगुप्त जो है संगीत प्रेमी था और ऐसा अनुमान उसके जो सिक्के हैं ना उस पर क्या है वीणा वादन करते हुए दिखाया गया है उसको, मतलब सिक्के पे वो बैठा है और क्या कर रहा है, वीणा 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 वादन, ठीक है, जिसकी वजह से कहा गया ये संगीत प्रेमी है। अच्छा, इसका दरबारी कवि है, क्या नाम है, हरिशेन। इसने क्या करा, इलाहाबाद प्रशस्ति लेख की रचना करी। <clears throat> ओके, तो नोट है, पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। परम भागवत की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त जो शासक था क्या हो गया है, समुद्रगुप्त था। मतलब पहली बार जो परम भागवत की उपाधि है वो समुद्रगुप्त ने धारण करी, परम भागवत। तीन उपाधि इसमें लिखे, विक्रमंक और फिर है अश्वमेधकर्ता और परम भागवत। तो फर्स्ट नंबर पहली बार जिसने करी वो समुद्रगुप्त था। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं हम गाइस हम लोग। तो आगे कहाँ बढ़े, ये रहा। तो अब इसके उत्तराधिकारी की बात करें तो चंद्रगुप्त द्वितीय, कब 380 की बात है। चंद और समुद्रगुप्त का टाइम क्या था गद्दी पे बैठने का, 335, ठीक है। उससे पहले चंद्रगुप्त प्रथम पड़ा 320। तो यहाँ हमें कुछ दिख नहीं रहा है, तो अब देखिएगा 320 चंद्रगुप्त प्रथम, उसके बाद समुद्रगुप्त 335, उसके बाद 380 में इसका उत्तराधिकारी यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय। तो चंद्रगुप्त प्रथम, फिर आपका समुद्रगुप्त, फिर चंद्रगुप्त द्वितीय, ये वाला। अच्छा, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में चीनी बौद्ध यात्री यानी कि फाह्यान भारत आया। तो ये हो गई इंपॉर्टेंट बात, फाह्यान किसके टाइम में भारत आया, तो चंद्रगुप्त द्वितीय 380 के बाद ही आया होगा। तो इसमें लिखा है शकों का विजय, शकों पर विजय उपलक्ष्य के में जो है चंद्रगुप्त द्वितीय ने क्या करा, आपके चांदी के सिक्के चलाए। इंपॉर्टेंट बात, मतलब शक थे, शकों पर विजय इसके टाइम में मतलब इसने पाई, ठीक है, और उस खुशी में चांदी के सिक्के चला, चला दिए। साब चंद्रगुप्त द्वितीय का क्या है, राजकीय कवि था। अच्छा, चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में क्या है, पाटलिपुत्र और क्या है उज्जैनी विद्या का प्रमुख केंद्र था। मतलब स्कूल जाना है अगर आपको शिक्षा ग्रहण करनी है तो आप जाइए पाटलिपुत्र या फिर आप जाइए उज्जैनी।
अच्छा, अनुश्रुति के अनुसार चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नौ विद्वानों की क्या है एक मंडली निवास करती थी, हम उसको बोलते थे नवरत्न। यानी कि नवरत्नों को आपने किससे जोड़ा है? चंद्रगुप्त द्वितीय से जोड़ा है। अच्छा, अगर हम बात करें महाकवि कालिदास की तो इसमें क्या है सबसे आगे यही थे फर्स्ट नंबर पे। और कालिदास के अलावा अगर हम बात करें तो और कौन थे? एक थे धन्वंतरी, एक तो हो गया आपके कालिदास, ठीक है, महाकवि थे ये, ठीक है। कालिदास क्या थे? महाकवि। चलो फिर धन्वंतरी की एक थे धन्वंतरी, फिर है शपनक, क्या है इसमें लिखा है? फलित ज्योतिष के विद्वान शपनक, ठीक है। फिर इसमें अमर सिंह, ये है कोशकार थे, शंकु वास्तुकार थे, फिर है वैताल भट्ट, फिर है घट कर पर वराहमिहिर खगोल विज्ञानी थे, वररुचि, ये सारे विद्वान थे, यानी कि ये नौ रत्न थे, नवरत्न। चंद्रगुप्त द्वितीय का संधि विग्रहिक सचिव वीरसेन शैव मतावलंबी था, जिसने शिव की पूजा के लिए उदयगिरी पहाड़ी पर एक क्या है गुफा का निर्माण करवाया। मतलब हम कहानी पढ़े हैं, उसका जो सचिव था मतलब संगी संधि विग्रहिक सचिव था जिसका नाम है वीरसेन, शिव की पूजा करता था, उदयगिरी पहाड़ी पर एक गुफा का निर्माण करवाया। अच्छा, वीरसेन जो है व्याकरण, न्याय मीमांसा, शब्द का प्रकांड पंडित और क्या है कवि भी था। अच्छा, इंपॉर्टेंट आदमी था। चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी अगर हम बात करें कुमार द्वितीय प्रथम या गोविंद गुप्त हुआ। कब का टाइम है ये? चार सौ पंद्रह। तो हमने एक पढ़ा चंद्रगुप्त फर्स्ट, फिर हमने पढ़ा समुद्रगुप्त, फिर हमने पढ़ा चंद्रगुप्त सेकंड, नवरत्न हमने यहीं पे पढ़ ली, ठीक है। उसके बाद हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? कुमार गुप्त फर्स्ट या फिर गोविंद गुप्त, ठीक है। और श्रीगुप्त सबसे फर्स्ट नंबर पे पढ़ा था जिसने स्थापना करी। उसके बाद हमने घटोत्कच पढ़ा था, उसके बाद हमने चंद्रगुप्त फर्स्ट पढ़ा था, फिर उसके बाद स्कंदगुप्त पढ़ा था, चंद्रगुप्त द्वितीय पढ़ा था। अभी जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है कुमार गुप्त। इतने इतने नाम हमने पढ़ लिया इस। तो कुमार गुप्त फर्स्ट का थोड़ा यहाँ गाइस साइज थोड़ा सा बड़ा कर दें। हम्म। तो कुमार गुप्त फर्स्ट का उत्तराधिकारी कौन है आपका? स्कंदगुप्त। लो, इसके बारे में कुछ है ही नहीं, स्कंदगुप्त आ गया सीधे। चंद्रगुप्त फर्स्ट, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त, सॉरी गाइस ये समुद्रगुप्त था, ठीक है। और कुमारगुप्त के बाद हो गया आपका स्कंदगुप्त, ठीक है, ये हो गया आपका। अच्छा, स्कंदगुप्त ने जो है गिरनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन झील का पुनर् पुनरुत्थान किया। अच्छा गाइस, अब सुदर्शन झील हमने देखा था कहाँ पे थी गाइस? काठियावाड़ा, गुजरात की बात है ये, तो ये गुजरात में है आपका ये, ठीक है, कहाँ पे है? गुजरात। तो इसने क्या किया, उसका पुनरुद्धार कराया, कहाँ पे? ये गिरनार पर्वत पे। अच्छा, स्कंदगुप्त ने क्या है <clears throat> गाइस, ये झील ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस झील से जिस जिसका नाम जुड़ा है ना सब याद रखिएगा। अच्छा, स्कंदगुप्त ने पर्णदत्त को सौराष्ट्र, देखिए सौराष्ट्र गुजरात में, सौराष्ट्र का गवर्नर नियुक्त किया, किसे? पर्णदत्त को, ठीक है। फिर इसमें लिखा है स्कंदगुप्त के शासनकाल में ही क्या है, हुणों का आक्रमण होता है, स्टार्ट होता है। अंतिम गुप्त शासक यहाँ लिखा है विष्णुगुप्त, ठीक है।
गुप्त साम्राज्य की सबसे बड़ी जो है प्रादेशिक इकाई क्या होती थी? देश। मतलब जैसे आज की अगर हम बात करें तो देश होते हैं, मतलब राष्ट्र होता है, ठीक है। राष्ट्र के अंदर बहुत सारे क्या होते हैं, स्टेट होते हैं, यानी कि राज्य होते हैं, ठीक है, राष्ट्र राज्य होते हैं। फिर राज्य के अंदर बहुत सारे ज़िले होते हैं, ज़िले के अंदर बहुत सारे शहर होते हैं, शहर के अंदर बहुत सारे गांव होते हैं, या शहर और गांव अलग अलग होते हैं, ठीक है। गांव गांव के अंदर हो गया आपके परिवार होते हैं, ठीक है, इस तरह से। तो सबसे बड़ा यहाँ पे क्या था? राष्ट्र। अच्छा, तो यहाँ पे लिखा है गुप्त साम्राज्य की सबसे बड़ी प्रादेशिक इकाई हो गई आपकी देश, जिसमें जो शासन करता था या शासक होता था वो होता था आपका गोपना, ठीक है। एक दूसरी प्रादेशिक इकाई यानी कि भुक्ति थी, और इसका शासक कौन था? उपरिक। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, देश भी याद रखिए, भुक्ति भी याद रखिए। देश का कौन था आपका? गोपना, और भुक्ति का कौन था? उपरिक। अच्छा, भुक्ति के बाद क्या आता था? उसके नीचे आता था विषय, ठीक है, और प्रमुख कौन था इसका? विषयपति। अच्छा, तो पुलिस विभाग के साधारण कर्मचारी को क्या बोलते हैं? चाट भाट कहा जाता था। तो कितना आसान नाम है चाट भाट। पुलिस विभाग का मुख्य जो अधिकारी होता था, ये तो कर्मचारी हो गया चाट भाट, ठीक है। अधिकारी क्या अगर था? दंड पाशिक कहा जाता था। अच्छा, फिर प्रशासन की सबसे छोटी इकाई हो जा हो जाती है गांव। अभी हमने जैसे बोला ना, गांव होती है, उसके अंदर परिवार होता है, तो गांव, ठीक है। तो गांव का जो है प्रशासन कौन? ग्राम सभा करती थी, ठीक है। मतलब जो भी प्रशासन था ग्राम सभा द्वारा संचालित होता था। ग्राम सभा का जो मुखिया होता था वो होता था ग्रामिक। जैसे आज होता है कौन होता है वो, क्या बोलते हैं, पंचायत सरपंच, राइट, वैसे ग्रामिक बोल दीजिए, ठीक है। अन्य सदस्य को हम बोलते हैं महत्तर, मतलब ग्राम सभा के अन्य सदस्य हो गए महत्तर, और जो मुखिया होता था वो ग्रामिक होता था। अच्छा, ग्राम समूहों की छोटी इकाई को हम बोलते थे पेट, ठीक है। तो गुप्त शासक यानी कि कुमारगुप्त के दामोदरपुर ताम्रपत्र में भूमि बिक्री संबंधी जो है अधिकारियों के क्रियाकलापों का उल्लेख है। अच्छा, अब बात करें भू राजस्व की, तो ये क्या हो, कितना होता था गाइस? ये होता था जो भी उत्पादन हो रहा, हो रहा है उसका वन फोर्थ से लेकर वन सिक्स्थ, मतलब आप ऐसे मान लीजिए सौ परसेंट उत्पादन हो रहा है तो हम कितना भू राजस्व दे रहे हैं, सौ बटे चार से लेकर सौ बटे छः। चलिए इसे डिवाइड कर लेते हैं हम लोग, तो चार दूनी आठ, कुछ बाईस पॉइंट कुछ परसेंट से लेकर छः कम छः और थोड़ा उल्टा हो गया, तो सिक्स वन जा सिक्स और छः सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, मतलब कुछ सिक्सटीन परसेंट के आसपास, मान लीजिए कुछ सोलह से तेईस तेईस परसेंट के आसपास हम क्या भू राजस्व दे रहे हैं। अच्छा, गुप्त काल में जो है बलात् श्रम विष्टि राज्य के लिए का आय का एक क्या है आपका स्रोत माना जाता है। अच्छा, इसे जो है जनता द्वारा दिए जाने वाला जो दिए जाने वाला कर भी माना जाता है, मतलब ये टैक्स टैक्स मान लीजिए, ठीक है। फिर आर्थिक उपयोगिता के आधार पर निम्न प्रकार की भूमि, ठीक है, मतलब एक भूमि होती थी हम जिसको क्षेत्र बोलते थे। क्या होता था ये? कृषि करने योग्य भूमि होती थी जिसको हम क्या बोलते थे गुप्त काल में क्षेत्र। अच्छा, जो है वास करने योग्य मतलब जहाँ रहा जाता था वो होता था वास्तु।
फिर पशुओं की चारा, पशुओं को जो चारा खिलाया जाता था उसके लिए जो भूमि होती थी उसको बोलता था, बोला, बोला जाता था चारागाह भूमि, आज भी यही बोलते हैं। अच्छा, ऐसी भूमि जो जो है आपका जोतने योग्य नहीं होती थी, मतलब हम कोई फ़ायदा नहीं है, उपज नहीं होगी, वो होती थी सिल, ठीक है। ऐसी भूमि जो जंगली होती थी, ठीक है, उसको बोलते थे अप्रहत, ठीक है। अच्छा, लेकिन सिंचाई के लिए जो है रहट, ये तो बार बार है, और घंटी यंत्र का प्रयोग किया जाता था, याद रख लीजिए सिंचाई के लिए यही नाम याद रखिए। अच्छा, श्रेणी के प्रधान को बोलते थे ज्येष्ठक कहा जाता था, ठीक है। गुप्त काल में जो है उज्जैन सबसे महत्वपूर्ण जो होता था व्यापारिक केंद्र था, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। फिर यहाँ पे कुछ लिखा है गुप्तकालीन प्रसिद्ध मंदिरों की बात लिखी है, चलिए पढ़ लेते हैं। एक हो गया आपका, आप मध्य प्रदेश जाइएगा, मध्य प्रदेश में जबलपुर जाइएगा, जबलपुर में आपका तिगवा एक जगह है, वहाँ पे एक मंदिर मिलेगा विष्णु मंदिर, ठीक है। आप फिर मध्य प्रदेश जाइएगा, फिर नागौर जाइएगा, नागौर में आपको एक मिल जाएगा शिव मंदिर। आप फिर मध्य प्रदेश जाइएगा, वहाँ पे आप जाएगा नायना कुठार, वहाँ पे आपको मिलेगा पार्वती मंदिर। फिर आप क्या करिएगा ना, फिर एक बार मध्य प्रदेश जाइएगा, वहाँ पे फिर नागौर जाइएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएगा शिव मंदिर। तो शिव, शिव, पार्वती, विष्णु मंदिर, ये सब मध्य प्रदेश में मिल जाएंगे। अच्छा, आप फिर क्या करिएगा ना, उत्तर प्रदेश आ जाइएगा, फिर हम ललितपुर में देवगढ़ जाएगा तो वहाँ पे मिलेगा दशावतार मंदिर, यानी उत्तर प्रदेश के ललितपुर में आपको दशावतार मिल जाएगा। और फिर आप क्या करिएगा, उत्तर प्रदेश में आपको भीतर गांव कानपुर, मतलब कानपुर में एक मिलेगा भीतर गांव मंदिर, लक्ष्मण मंदिर ईंटों द्वारा निर्मित है, तो कैसे याद रखिएगा, लक्ष्मण मंदिर ईंटों द्वारा निर्मित है, भीतर गांव मंदिर, लक्ष्मण मंदिर ईंटों द्वारा निर्मित है, ठीक है। उत्तर प्रदेश के दो, मध्य प्रदेश के चार मंदिरों की बात यहाँ लिखी है गुप्त काल की। अच्छा, गुप्त राजाओं ने सर्वाधिक जो है स्वर्ण मुद्राएं जारी की, इंपॉर्टेंट बात हो गई। अच्छा, इनकी स्वर्ण मुद्राओं को जो है अभिलेखों में क्या बोला गया है, दिनार बोला गया है। तो गाइस दिनार बोला गया, मतलब जैसे आज रुपया बोलते हैं तब वहाँ पे स्वर्ण मुद्रा जो थी उसको हम बोलते हैं दिनार। अच्छा, कायस्थों का सर्वाधिक वर्णन जो है आपका याज्ञवल्क्य स्मृति में मिलता है, मतलब ये एक जाति बनी आई थी का, कायस्थ, राइट। जाति के रूप में कायस्थों का सर्वप्रथम वर्णन जो है आपका ओसनम स्मृति में मिलता है, ठीक है। अच्छा, विंध्य जंगल में सबर जाति के लोग अपने देवताओं को मनुष्य का मांस चढ़ाते थे, मतलब भैया ये विंध्य जंगल, विंध्य का मध्य प्रदेश वाला एरिया जो है ऊपर की साइड, ठीक है, कौन सी जाति है, सबर। अच्छा, देवताओं को क्या चढ़ाते हैं, मनुष्य का मांस, मतलब मनुष्य को मार के काट के उसका मांस चढ़ाते थे। पहली बार किसी के सती होने का प्रमाण जो है आपको काम मिलेगा 510 ईस्वी में भानुगुप्त के एरण अभिलेख में मिलेगा, ठीक है। अच्छा, जिसमें क्या हुआ, किसी भोजराज की मृत्यु पर उसकी जो पत्नी है उसने सती, मतलब वो सती हो गई, ठीक है। अच्छा, गुप्त काल के वैश्यवृत्ति करने वाली महिलाओं को गणिका कहा जाता था, मतलब जो वैश्यवृत्ति कर रही हैं क्या बोला जाता था, गणिका। अच्छा, फिर इसमें लगा वृद्ध वेश्याओं को क्या बोलते बोला जाता है, कुट्टनी, ओके। तो गुप्त सम, सम्राट वैष्णवधर्म के अनुयायी थे और उन्होंने इसे क्या है, राजधर्म बनाया था। विष्णु का वाहन क्या था? गरुड़। गुप्तों का क्या था? राज सिंह सिंबल था गरुड़। अच्छा, गुप्त काल में क्या है? विष्णु धर्म, सॉरी वैष्णव धर्म सबसे महत्वपूर्ण, वैष्णव धर्म संबंधी सबसे महत्वपूर्ण क्या है? अवशेष देवगढ़, कौन सा? ललितपुर जिला, कहाँ पे? मध्य प्रदेश का दशा दस अवतार मंदिर है और ये जो है आपका बेतवा नदी के तट पर स्थित है। अच्छा sorry guys, sorry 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 sorry, Lalitpur आपका कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। चलिए, तो हम कहाँ पहुँच चुके हैं? हम अभी यहीं पहुँचे हैं। तो इसमें लिखा है अजंता में निर्मित जो है ट्वेंटी नाइन गुफाएं हैं और उसमें से जो वर्तमान केवल छः ही शेष बची। मतलब अजंता है, अजंता उसमें कितनी गुफा ट्वेंटी नाइन में से अब बची कितनी है, मतलब सब टूट फूट गई होंगी, तो छः बची हुई है। अच्छा, इसमें क्या है ना, गुफा, गुफा हर गुफा का नंबर है, तो गुफा नंबर सोलह और सत्रह जो है दोनों आपकी क्या है गुप्तकालीन, एटलीस्ट इनफैक्ट जो है गुफा नंबर उन्नीस जो है ना वो भी गुप्तकालीन है। अच्छा, इसमें जो है गुफा की संख्या सोलह के उत्कीर्ण मरणासन राजकुमारी का चित्र, मतलब भैया गुफा नंबर सोलह में ऐसा क्या है कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, तो इसमें क्या है एक फ़ोटो है, फोटो किसकी? मरणासन राजकुमारी की, इसलिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो गया। अच्छा, इसमें लिखा है गुफा नंबर सत्रह की अगर बात करें तो इसमें क्या है चित्रशाला कहा जाता है, इसे कहा गया, ठीक है। चित्रों को उसमें जो चित्र है उसको चित्र मतलब क्या है ना, इन गुफाओं की दीवारों पर चित्र बने हुए हैं, राइट। तो गुफा नंबर सत्रह के चित्र को चित्रशाला कहा गया और इस चित्रशाला में बुद्ध के जन्म, जीवन, महाभिनिष्क्रमण, क्रमण, महापरिनिर्वाण, महाभिनिष्क्रमण जब उन्होंने बुद्ध ने घर त्यागा था, महापरिनिर्वाण जब उनकी मृत्यु हो गई थी। अच्छा, इससे संबंधित चित्र जो है बनाए गए हैं, ठीक है, उनकी दीवारों पर। अच्छा, अजंता की गुफा जो है बौद्ध धर्म की महायान शाखा से संबंधित है। देखिए महायान बौद्ध धर्म दो शाखाओं में विभाजित होता है, हीनान हीनयान और महायान। तो जो ये जो अजंता की गुफा है ना, उसमें आपको क्या मिलेगा, बौद्ध धर्म की जो महायान शाखा है उससे संबंधित चित्र मिल जाएंगे। गुप्तकाल में निर्मित अन्य गुफा जो है बाघ की गुफा है, ठीक है। मतलब गुप्तकाल में एक हमने अजंता की गुफा पढ़ ली, अब एक हो गई आपकी बाघ की गुफा, राइट। तो जो बाघ यानी कि जिला धार मध्य प्रदेश नामक स्थान पर विंध्य पर्वत को काटकर बनाई गई है। मतलब विंध्य पर्वत में, मतलब मध्य प्रदेश में जाइए, फिर जार धार जिला में जाइए, वहाँ पे विंध्य पर्वत है, विंध्य पर्वत को काटकर ये जो गुफाएं बनाई गई हैं इसे हम बोलते हैं बाघ की गुफा, बाघ की गुफा, ठीक है। गुप्त काल में जो है विष्णु शर्मा द्वारा लिखित, क्या नाम है, पंचतंत्र, यानी कि लिखी गई इसमें संस्कृत भाषा मिल गई, को संसार का सर्वाधिक जो है प्रचलित ग्रंथ माना गया है। तो बाइबल के बाद जो इसका स्थान क्या है, सेकंड नंबर पे आता है। अच्छा, इसमें जो है पांच भाग, मतलब पांच पार्ट हैं इसके। क्या है, एक है आपका मित्र भेद, दूसरा है मित्र लाभ, फिर है आपका संधि विग्रह, फिर आपका है लब्ध प्रणाश, फिर है आपका अपरीक्षा कारित्व, ठीक है। और इसमें लिखा है आर्यभट्ट, आर्यभट्ट ने आर्यभट्टियम ठीक है, आर्यभट्ट है बंदा। आर्यभट्ट ने आर्यभट्टियम और सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ लिखे हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो इसने सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण के वास्तविक कारण बताए, मतलब इन्होंने कहा कि क्यों होता है सूर्य ग्रहण, कब कैसे क्यों होता है और चंद्र ग्रहण कब कैसे क्यों, इन्होंने बताया। आर्यभट्ट पहला भारतीय नक्षत्र विज्ञानी, तो इंपॉर्टेंट नक्षत्र विज्ञानी थे जिन्होंने घोषणा की कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है। मतलब इन्होंने कहा जो पृथ्वी है ना वो सूर्य के चारों तरफ तो घूमती है, ठीक है, लेकिन वो अपनी धुरी पर भी घूमती रहती है, ठीक है। वराहमिहिर की बात करते हो, वराहमिहिर ने बृहद संहिता, ठीक है, पंच सिद्धांत बृहद जातक, फिर है लघु जातक की रचना करी है। और बृहद संहिता में क्या है, नक्षत्र विद्या, ठीक है, आपका वनस्पति शास्त्र हो गया, प्राकृतिक इतिहास हो गया, आपका भौतिक भूगोल, इसके विषय में इन्होंने बताया, चर्चा करी है। अच्छा, इसमें लिखा है ब्रह्मगुप्त इस युग के जो है महान क्या नक्षत्र वैज्ञानिक थे या गणितज्ञ थे, कौन, ब्रह्मगुप्त, ठीक है। तो आ, उसने ये जो है घोषणा करके आ, करके कि न्यूटन का सिद्धांत की पूर्व कल्पना कर ली, ठीक है। मतलब तो प्रकृति के एक नियम के अनुसार सभी वस्तुएं, मतलब इनने क्या बताया कि जो सभी वस्तुएं, न्यूटन ने बताया था कि ये ग्रेविटी होती है, जो क्या कहते हैं पृथ्वी में एक ग्रेविटी होती है जो हर चीज़ को अपनी तरफ खींचती है, मतलब आप कोई भी चीज़ ऊपर फेंकेंगे तो वो नीचे आएगी, पृथ्वी अपनी तरफ खींच रही है। अच्छा, जो ब्रह्मगुप्त है ना, इन्होंने ये बात पहले ही कह दी, इन्होंने बोला कि कि सभी वस्तुएं जो है पृथ्वी पर गिरती है क्योंकि पृथ्वी जो है स्वभाव से ही क्या है सभी वस्तुओं को अपनी ओर क्या करती है, आकर्षित करती है। तो न्यूटन से पहले ही बोल चुके थे ये बात ब्रह्मगुप्त, ठीक है। गुप्तकाल में जो है आपका पल कान्व ने जो है पशु चिकित्सा पर जो है आपका हस्त्यायुर्वेद लिखा है, ठीक है। आयुर्वेद हस्त्या हस्त्यायुर्वेद है जो कि किस पे है आपका गाइस, पशु चिकित्सा, लिखा किसने आपका, पल कान्व, ठीक है। अब इसमें नवीन नवीनतकम की रचना गुप्तकाल की गुप्तकाल में की गई है। अच्छा, इस पुस्तक में क्या है आपका नुस्खे, सूत्र, उपचार विधियां दी गई हैं, ठीक है। अब पुराणों की वर्तमान रूप में रचना जो है गुप्तकाल में की गई, ठीक है। और इसमें ऐतिहासिक पर परंपराओं का उल्लेख है जो पहले होती थी। अच्छा, संस्कृत संस्कृत जो है ना, संस्कृत जो भाषा है संस्कृत भाषा, ये क्या है, शासकीय भाषा थी गुप्तकाल में, जो राजा थे उनकी शासकीय भाषा कहते हैं, संस्कृत में बोलते होंगे। अच्छा, गुप्तकाल में चांदी के सिक्कों को हमने क्या बोला, रुपयका, रुपयका, ठीक है। और जो सोने के थे गाइस उसको हमने बोला था दिनार, राइट। अच्छा, यहाँ पे लिखा है याज्ञवल्क्य, नारद हो गया, कात्यायन हो गए, फिर है बृहस्पति हो गए। तो ये सब स्मृतियाँ हैं। इसकी रचना कब हुई है आपकी, गुप्तकाल में ही हुई है, ठीक है। तो अब लिखा है मंदिर बनाने की जो कला है ना, उसका जो जन्म है वो आपका कब होता है, गुप्त काल में होता है, ठीक है। त्रिमूर्ति की जो अवधारणा है उसका विकास भी कब कब हुआ है, गुप्त काल में हुआ है। तो गुप्त वंश के शासकों ने जो है मंदिरों और ब्राह्मणों को सबसे अधिक जो है ग्राम अनुदान में दिए, मतलब इन्होंने दान करे, क्या गांव दान करे, किस किस को दान किया, मंदिरों को करे और ब्राह्मणों को करे। अच्छा, गुप्त काल जो है आपका लौकिक साहित्य को सर्जना के लिए क्या है, स्मरणीय है, ठीक है। लौकिक साहित्य की सर्जना के लिए क्या है, स्मरणीय है गुप्त काल, राइट, ठीक है। भास के तेरह नाटक इसी काल के हैं। भास भास बंदा है, उनके तेरह नाटक हैं, इसी काल के हैं। शूद्रक का लिखा नाटक, मतलब शूद्र, शूद्रक एक बंदा है जिनका नाटक क्या है आपका मृच्छकटिकम, ठीक है, या माटी की खिलौना गाड़ी, जिसमें एक निर्धन ब्राह्मण है, उसके साथ एक वैश्या का प्रेम वर्णित है। मतलब एक लव स्टोरी है, एक ब्राह्मण और एक वैश्या, ठीक है, उनका प्रेम, मतलब उनका लव स्टोरी के बारे में। प्राचीन नाटकों में सर्वोत्कृष्ट माना गया है इसको, मृच्छकटिकम को। किसने लिखा है? शूद्रक ने। अच्छा, कालिदास हैं, उन्होंने क्या लिखा है आपका अभिज्ञान शकुंतलम, राजा दुष्यंत और शकुंतला की लव स्टोरी है इसमें। प्रथम भारतीय रचना है, ठीक है, जिसका अनुवाद जो है यूरोपीय भाषा में हुआ है, ठीक है, यूरोपीय भाषा में हुआ है किसका? अभिज्ञान शकुंतलम का ट्रांसलेशन। ऐसी दूसरी रचना है, पहली हो गई ये अभिज्ञान शकुंतलम, दूसरी कौन सी है? भगवत गीता। अच्छा, सांस्कृतिक उपलब्धियों के कारण जो है गुप्तकाल को भारतीय इतिहास का जो है स्वर्णिम युग माना गया है, ठीक है, कहा जाता है। स्वर्ण युग क्या, सांस्कृतिक उपलब्धियों के कारण जो है आपका गुप्तकाल हो गया स्वर्ण युग। अच्छा, इसमें लिखा है नगरों का क्रमिक पतन, पतन जो है गुप्तकाल की प्रमुख विशेषता है, मतलब जो नगर हुआ करते थे ना, अब इसका पतन होने लगा, ये एक तरह से खत्म होने लगी, ठीक है, खत्म होने लगी। तो इसका जो जो क्रमिक पतन है, पतन है जो है गुप्तकाल की महत्वपूर्ण विशेषता है, यहाँ पे खत्म होने लगे नगर, ठीक है। तो गाइस आई होप आप लोग को थोड़ा बहुत समझ में आया हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट तो है ही, ठीक है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए गाइस इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अब जो मिलेंगे हम वो पढ़ेंगे वाकाटक राजवंश।